Hello friends, a very warm welcome to all of you to the Success Educator. आप सभी लोगों का स्वागत है एक बार फिर से। आज की इस वीडियो में डिस्कस करेंगे shimla princely states के बारे में। हिमाचल प्रदेश के जीके के ऑलरेडी हमने पाँच से छः लेक्चर बना दिए हैं, आपको लिंक डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, वहाँ से आप देख सकते हैं। आज जो है हम Shimla District कवर करेंगे और इसमें जो है अगर आपको Shimla District कवर करना है तो आपको दो पार्ट में कवर करना होता है। एक तो आपको प्रिंसली स्टेट सेपरेट से पढ़नी है और दूसरी जो है शिमला का रिलेशन ब्रिटिशर्स के साथ में क्या है वो अलग से करना होगा। तो आज जो है हम प्रिंसली स्टेट्स को स्टार्ट कर रहे हैं। प्रिंसली स्टेट्स को फर्दर मैं दो पार्ट में डिवाइड करूंगा और ये जो है हमारा सिलेबस इससे कंप्लीट हो जाएगा जब हम ब्रिटिशर्स और प्रिंसली स्टेट कवर करेंगे। तो इसमें आपके जो भी ज्योग्राफिकल सेक्शंस हो गए वो भी मैं साथ में कवर करवाऊंगा। आज जो है हम प्रिंसली स्टेट्स कवर कर लेते हैं। अब लेक्चर के बारे में बताना चाहता हूँ कि हमारे लेक्चर जो है डेली दो लेक्चर आएंगे। एक दिन में आपको पॉलिटी ज्योग्राफी मिलेगी, एक दिन में आपको hp gk, दूसरा हिस्ट्री का लेक्चर। आज जो है मैं हिस्ट्री का लेक्चर प्लस आपका himachal gk का लेक्चर लूँगा। और टाइमिंग्स मैं बता देता हूँ, आपका एक लेक्चर बारह बजे आया करेगा दोपहर को और एक जो है रात को आठ बजे, राइट। तो चलिए आज का लेक्चर स्टार्ट करते हैं। बलसन स्टेट के बारे में देखिएगा दोस्तों, इनके फाउंडर का नाम पूछा जाता है, that is your Alakh Singh. Alakh Singh जो थे ये किसके वंशज थे, ये भी क्वेश्चन पूछ लिया जाएगा, तो आप बताएंगे कि ये सिरमौर के वंशज हैं। इसलिए मैंने यहाँ पे ऑफ शूट लिखा है कि जो भी बलसन स्टेट के, अ, जो, अ, फाउंडर थे जैसे कि अलख सिंह थे, ये इनके वंशज कहाँ से थे, बेसिकली ये यहाँ के सिरमौर के थे। उस समय जब गोरखाओं का यहाँ पे अटैक होता है अठारह सौ पाँच अठारह सौ पंद्रह के बीच में, तो इस समय ये जो है कुमार सेन की जागीर हुआ करती थी, राइट। तो बलसन किसकी जागीर थी, कुमार सेन की जागीर थी। जब गोरखाओं का अटैक होता है उसी समय यहाँ के राजा कौन थे, राजा जोगराज सिंह। राजा जोगराज सिंह जो थे यहाँ के राजा थे और इन्होंने क्या किया था, नागन दुर्ग था एक बलसन स्टेट पे, वो डेविड ऑक्टरलोनी को दे दिया था जब यहाँ पे अंग्रेज फाइट करते हैं गोरखाओं के साथ। तो डेविड ऑक्टरलोनी को किसने दिया था, जोगराज सिंह ने नागन दुर्ग। फिर 1858 में ये फिर जो है यहाँ पे 1857 का जो रिवोल्ट होता है इंडिया में, उसमें ये पार्टिसिपेट करते हैं और ये फिर ब्रिटिशर्स का साथ देते हैं और इसके लिए ब्रिटिशर्स इन्हें खिल्लत और राणा की उपाधि भी देते हैं दोस्तों। अब कई जगह आप देखेंगे राणा आता है, कई जगह राजा आता है। तो राणा किसको मिलेगा, राजा किसको मिलेगा टाइटल, ये डिसाइड करते थे ब्रिटिशर्स। बेसिकली राणा जो था ये स्मॉलर टाइटल था एज कंपेयर टू राजा। राजा बहादुर सिंह जो थे यहाँ के लास्ट रूलर थे और इन्होंने एक किताब लिखी है, बहुत ही ज़रूरी इंपॉर्टेंट किताब, काफ़ी बार एग्जामिनेशन में पूछी गई है, that is your history of Balsan state. History of Balsan state किसके द्वारा लिखी गई है, तो राजा बहादुर सिंह बलसन स्टेट से ये बिलोंग करते थे। इसके बाद सेकंड जो आपकी प्रिंसली स्टेट थी वो थी भज्जी। इसके फाउंडर थे राजा चारू। राजा चारू ने बाद में अपना नाम चेंज कर लिया था, वो क्या रखा था, उदयपाल।
ठीक है, याद रखना, जो आपके राजा चारू थे इन्होंने अपना नाम बदल लिया था, बाद में उदयपाल रख लिया था। और ये किसके वंशज थे? तो ये कुटलेहर के वंशज थे। अब जब मैं आपको कांगड़ा डिस्ट्रिक्ट के बारे में पढ़ाऊंगा तो उस समय जो है हम इसके बारे में पढ़ेंगे, किसके बारे में? कुटलेहर के बारे में। तो ये बेसिकली जो है वंशज थे कुटलेहर रियासत के, जो कि कांगड़ा रियासत का एक पार्ट थी। उसके बाद यहाँ के एक और राजा थे जिनका नाम था सोहनपाल। इन्होंने क्या किया, पहले तो इनकी जो कैपिटल हुआ करती थी वो भज्जी हुआ करती थी। बाद में सोहनपाल ने एक सुन्नी शहर की जो है स्थापना करते हैं, तो कैपिटल जो है स्थानांतरित हो जाती है आपकी भज्जी से कहाँ, सुन्नी में। इसके बाद एक और राजा राणा रुद्रपाल इनका नाम था। रुद्रपाल क्या है कि जब गोरखाओं का अटैक होता है, during the attack of Gorkhas, उस समय दोस्तों यहाँ के राजा थे रुद्रपाल। रुद्रपाल जब उसके बाद जो है गोरखाओं का अटैक होता है, ये बाद में जो है अपनी गद्दी छोड़ के, जो राजा की गद्दी है वो छोड़ के यहाँ पे हरिद्वार में चले जाते हैं और अपना राजपाट सारा कुछ छोड़ के। इसके बाद अंतिम यहाँ के राजा थे वो थे राणा रामचंद्र पाल, इनका नाम आप याद रख सकते हैं। लेकिन आपने ये ज़रूर याद रखना है कि कैपिटल क्या थी। भज्जी की कैपिटल थी सुन्नी, या फिर पहले थी भज्जी, फिर बाद में सुन्नी स्थानांतरित कर दी गई किसके द्वारा, सोहनपाल के द्वारा। और फाउंडर जो है सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, ये याद रखिएगा। नेक्स्ट हम बात करते हैं कोटी की। कोटी रियासत के फाउंडर थे चंद्र। अब चंद्र कौन थे? ये भाई थे किसके? चारू के भाई थे। और चारू ने जो है किसकी फाउंडेशन रखी थी? भज्जी की। तो हम बोल सकते हैं कि भज्जी और जो आपका कोटी था, इस इन दोनों के जो राजा थे, फाउंडर थे, वो कुटलेहर से थे, कुटेहल कुटलेहर के वंशज थे दोस्तों। और यहाँ ये भी कुटलेहर का जो है यहाँ पे फाउंडेशन थी, वंशज थे। ताराचंद ठाकुर थे यहाँ के एक राजा, उन्होंने क्या किया था, कोटी से जो है राजधानी कहाँ स्थानांतरित की थी, क्यार कोटी में। तो याद रखिएगा क्यार कोटी किसने बदली थी, ताराचंद ठाकुर ने। फिर उसके बाद 1815 में जब ब्रिटिशर्स यहाँ पे जो है जीत जाते हैं तो यहाँ पे क्योंथल के अंडर जो है इसे मिला दिया जाता है। तो किसकी जागीर थी ये? कोटी जागीर थी आपकी क्योंथल की। फिर फाइनली जो है 1857 में यहाँ के राजा थे हरिचंद, जिन्होंने ब्रिटिशर्स का साथ दिया था 1857 के रिवोल्ट में, और इनको राणा की उपाधि दे दी गई। फाउंडर याद रखना और कैपिटल याद रखना ये बहुत ही ज़रूरी है। एक क्वेश्चन जो है शिमला प्रिंसली स्टेट से पूछ लिया जाता है। आगे चलते हैं, कुमार सेन के बारे में डिस्कस करते हैं, वेरी इंपॉर्टेंट। कुमार सेन के जो फाउंडर थे इनका नाम था कीरत चंद। कीरत चंद जो थे ये बेसिकली बिहार से थे। बिहार में एक जगह का नाम है गया, तो बेसिकली वहाँ से थे ये। किरात चंद नाम रखना, याद रखना, कुमार सेन, ठीक है। और कुमार सेन देखिएगा, जो आपकी बलसन स्टेट थी वो कुमार सेन की जागीर हुआ करती थी, उसके अंडर हुआ करती थी। और कुमार सेन जो थी ये किसकी थी? ये बुशहर की जागीर हुआ करती थी, ये भी याद रखिएगा। इसके एक राजा थे अजमेर सिंह। अजमेर सिंह ने जो है अटैक किया था कुल्लू पे, जिस समय कुल्लू का राजा हुआ करता था मान सिंह। दोस्तों मान सिंह काफ़ी शक्तिशाली राजा था, लेकिन जो है इन्होंने उसे हराया था। और शांगरी और सारी फोर्ट्स, ऐसे क्वेश्चन पूछ लिया जाता है कि सारी और शांगरी फोर्ट जो थे कुल्लू के, उस पर किसने कब्जा किया था? तो किसने कब्जा किया था? अजमेर सिंह कुमार सेन के। फिर इसके बाद यहाँ के राजा होते हैं केहर सिंह। केहर सिंह जब गोरखाओं का यहाँ पे अटैक होता है तो ये कुल्लू भाग जाते हैं दोस्तों। केहर सिंह जो थे कुमार सेन के जो हैं शासक थे। जब गोरखाओं का अटैक होता है 1805 में तो ये कहाँ भाग जाते हैं? कुल्लू में अपनी शरण लेते हैं वहाँ पे जाके। फिर विधाधर सिंह जो थे, राणा विधाधर सिंह जो थे, ये यहाँ के लास्ट रूलर थे कुमार सेन के। तो बस इतनी सी चीज़ें आपको इन सभी इससे रिलेटेड याद रखनी है। आगे चलते हैं, धामी का डिस्कस करते हैं। धामी से इंपॉर्टेंट पॉइंट कौन कौन से हैं? धामी के फाउंडर थे गोविंद पाल। गोविंद पाल जो थे धामी के फाउंडर थे। देखिए गोविंद पाल जो थे ये पृथ्वीराज जो आपके चौहान हैं उनके वंशज थे, यानी कि ये राजपूत क्लैन के थे और उनके वंशज थे। बेसिकली ये आए कहाँ से थे? ये पटियाला से आए थे, राजपुर नाम की जगह से, ठीक है, पटियाला से आए थे ये गोविंद पाल। और इन्होंने फाउंडेशन रखी धामी की। धामी गोलीकांड भी हुआ था, उसके बारे में भी हम पढ़ेंगे, वो सेपरेटली जब हम आंदोलन जो कवर करेंगे तो उसमें जो है हम इसके बारे में भी पढ़ेंगे। राजा राज सिंह, राजा राज सिंह धामी के ऐसे राजा थे जिन्होंने अपनी जो पाल नाम की उपाधि थी उसको चेंज कर दिया किसमें? सिंह में। तो ये बाद में सिंह नाम की उपाधि यूज़ करने लग पड़े थे। और धामी की कैपिटल क्या थी दोस्तों? सॉरी, यहाँ की जागीर कहाँ की थी? ये कहलूर की थी। और कहलूर किसको बोलते हैं? बिलासपुर को बोलते हैं, राइट। और कैपिटल की बात करें, यहाँ पे मैंने लिखा है हलोग, याद रखना इसकी कैपिटल काफ़ी बार पूछी जाती है। धामी की कैपिटल थी हलोग। राणा गोवर्धन जो थे, जब गोरखा और ब्रिटिशर्स का जो है फाइट होती है 1815 में, तो उस समय जो है ये यहाँ के राजा थे और 1957 को ही ये यहाँ के राजा थे। यानी कि 1815 और अठारह सौ सतवंजा का जब जो ब्रिटिशर्स का जो है फाइट होती है, दोनों में जो है इन्होंने साथ दिया था और इसके लिए भी इनको जो है बाद में स्वतंत्रता सनद भी प्रदान की गई जो है ब्रिटिशर्स के द्वारा। तो आज के लेक्चर में इतना ही। हमने तीन चार जो है यहाँ पे प्रिंसली स्टेट डिस्कस की। अगले लेक्चर में जो है हम प्रिंसली स्टेट्स को कवर कर देंगे, फिर उसके बाद जो है ब्रिटिशर्स और शिमला का क्या कॉन्टेक्स्ट है उसको हम समझेंगे दोस्तों। रात के आठ बजे लेक्चर में जो है आप पार्टिसिपेट कर सकते हैं, उसमें हम बुद्धिज़्म से related multiple choice question discuss करेंगे, काफ़ी इंपॉर्टेंट सेशन रहेगा, उसमें जो है कुछ मैं एक्स्ट्रा पॉइंट भी आपको बताऊंगा। तो इस तरह से नए स्टूडेंट जो है चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, क्लासेस इसी तरह से हमारी चलती रहेंगी। तो मिलते हैं नेक्स्ट लेक्चर में, तब तक के लिए जय हिंद।